pm kisan Samman Nidhi Yojana 2020, 11 करोड़ किसानों को मोदी सरकार ने भेजा तिरानवे हजार करोड़ रुपए की किस्त का पैसा। जाने कैसे करें इस योजना में ऑनलाइन आवेदन।
तो हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस तीर के निशान से हमारी वीडियो को शेयर करें व्हाट्सएप और फेसबुक सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।
pm kisan Samman Nidhi Yojana में मोदी सरकार ने 11 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खातों में डाले तिरानवे हजार करोड़ रुपए। आप भी कर सकते हैं इस योजना में ऑनलाइन आवेदन। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DK2 NEWS में। pm kisan Samman Nidhi Yojana, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना स्कीम के तहत मोदी सरकार किसानों के खाते में छह हजार रुपये सालाना, दो हजार रुपये की तीन किस्तों के रूप में बैंक खातों में ट्रांसफर करती है। अब अगली किस्त नवंबर तक आनी है। देश के करीब 11 करोड़ से अधिक किसान इस योजना का फायदा उठा रहे हैं। pm kisan सम्मान निधि स्कीम के तहत अब तक केंद्र की मोदी सरकार ने देश के 11 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक अकाउंट में तिरानवे हजार करोड़ रुपए भेज दिए हैं। आज़ादी के बाद पहली बार किसी सरकार ने इतनी बड़ी रकम सीधे किसानों के हाथ में दी है। इस, इस योजना की शुरुआत दिसंबर 2018 में नरेंद्र मोदी ने शुरू किया था। अनुमान है कि इस साल नवंबर तक कुल सहायता रकम बढ़कर 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक हो जाएगी। अगर आपने अभी तक इस योजना में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो, तो आप इस योजना में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यही नहीं, इस खबर में आपको लाभार्थी लिस्ट से लेकर किस्त और आपका स्टेटस चेक करने के आसान तरीके बता रहे हैं। ऐसा करना होगा pm kisan Samman Nidhi Yojana में रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपके पास कुछ दस्तावेजों का होना जरूरी चाहिए, जैसे आपकी खेती के ज़मीन के कागज होने चाहिए। इसके अलावा Aadhaar card, updated bank account number, address proof, खेत संबंधित जानकारी और पासपोर्ट साइज फोटो। अगर ये सब आपके पास है तो चलिए घर बैठे इस योजना में अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कराएं। pm kisan Samman Nidhi Yojana में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने के लिए सबसे पहले आपको इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट है H T T P S P M Kisan dot government dot in. यहाँ पर जाने के बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का विकल्प दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा। नए पेज पर आपको आधार नंबर लिखना होगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म में पूरी जानकारी देनी होगी, जैसे कि आप किस राज्य से है, कौन सा जिला है, ब्लॉक, गांव की जानकारी। इसके अलावा किसानों को अपना नाम, जेंडर और कैटेगरी, आधार कार्ड की जानकारी, बैंक अकाउंट नंबर जिस पर पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे, उसका आईएफएससी कोड, पता और मोबाइल नंबर और जन्म तिथि आदि की जानकारी देनी होगी। इसके अलावा आपको अपने खेत की जानकारी देनी होगी। इसमें सर्वे और खाता नंबर, खसरा नंबर और कितनी ज़मीन है, ये सारी जानकारी देनी होगी। ये सभी जानकारी भरने के बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक करना होगा। सभी जानकारी देने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म को सबमिट करना होगा। ये सभी जानकारी को भविष्य में जानने के लिए आप सुरक्षित भी रख सकते हैं। यहाँ फ़ोन करके ले सकते हैं मदद। अगर आपको किसी भी तरह की समस्या आए तो pm kisan Samman Nidhi Yojana की कस्टमर केयर नंबर पर भी आप सहायता ले सकते हैं। इस योजना के हेल्पलाइन नंबर है जीरो ग्यारह दो सौ तैंतालीस जीरो जीरो छः सौ छः। ऐसे चेक करें अपना खाता। सबसे पहले किसान को इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट है H T T P S P M Kisan dot government dot in. यहाँ पर आपको राइट साइड में फॉर्मर कॉर्नर का विकल्प दिखाई देगा। यहाँ आपको बेनिफिशरी स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा। नए पेज पर आपको आधार नंबर, बैंक खाता संख्या या मोबाइल नंबर में से कोई एक विकल्प चुनना होगा। आपने जिस विकल्प का चुनाव किया है उसका नंबर भरिए। इसके बाद आप गेट डाटा पर क्लिक करें। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको सभी रजिस्ट्रेशन की जानकारी मिल जाएगी, यानी कौन सी किस्त कब आपके खाते में आई है और किस बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुई है। छठी किस्त से जुड़ी सभी जानकारी आपको यहाँ मिल जाएगी। यदि आपको F T O is generated and payment confirmation is pending लिखा हुआ दिखाई दे रहा है तो आप इसका मतलब है कि फंड ट्रांसफ़र की प्रक्रिया शुरू हो गई है और यह किस्त कुछ दिनों बाद ही आपके खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। आधार खाता संख्या को सही करने का तरीका, सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद आपको फॉर्मर कॉर्नर के अंदर जाकर एडिट आधार डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ आप, आप यहाँ पर अपना आधार नंबर दर्ज करें। इसके बाद एक कैप्चा कोड डालकर सबमिट करें। आपका केवल नाम गलत है, यानी एप्लीकेशन और आधार में जो आपका नाम है दोनों अलग-अलग है, तो आप इसे ऑनलाइन ठीक कर सकते हैं। अगर कोई और गलती है तो इसे आप अपने लेखपाल या कृषि विभाग कार्यालय में जाकर संपर्क कर सकते हैं।
pm kisan Samman Nidhi Yojana 2020 को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि आने वाली वीडियो में हम इस योजना के बारे में आपको और विस्तार से जानकारी दे सके।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।